Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ, पता लगाएंगे कौन सा अनएक्सपेक्टेड इवेंट आपकी लाइफ में आ रहा है बहुत जल्द, जो बिल्कुल भी आपने एक्सपेक्ट नहीं किया है। और ये इवेंट आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो वो कौन सा अनएक्सपेक्टेड इवेंट है जो आपकी लाइफ में आ रहा है, ठीक है। ये कोई ब्लेसिंग हो सकती है, गुड न्यूज़ हो सकती है, कुछ भी जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया है लेकिन आपकी लाइफ में ये होने वाला है, ठीक है। तो ये क्या है देख लेते हैं रीडिंग के थ्रू और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। स्टार्ट करते हैं बिना देर करें और पता लगाते हैं। तो शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह बता दूं कि ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और ये रीडिंग timeless है, ठीक है। तो जब भी आप यहाँ तक पहुंचे आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अब। We have two of Pentacles, Tower, Seven of Swords, Seven of Swords के बाद Four of Pentacles, we have the Lovers card here, Three of Swords, Knight of Swords, King of Cups, High Priestess, Ace of Swords, okay, Six of Pentacles है यहाँ से। तो यहाँ पे Aries, Scorpio, Gemini, Virgo strong दिख रहे हैं साइन। बाकी ये कलेक्टिव है रीडिंग, सभी साइन के लिए कर रही हूँ। तो देख लेते हैं कि क्या अनएक्सपेक्टेड इवेंट आपकी लाइफ में आने वाला है। फिलहाल तो गाइज देखो, अभी हो सकता है कि टावर कार्ड यहाँ पर प्रेजेंट है, तो टावर मोमेंट आप फेस कर रहे हो अपनी लाइफ में, हार्डशिप्स हैं और हो सकता है आने वाले एक दो दिन तक ये हार्डशिप्स रहेंगी आपके पास। कॉन्टिन्यूसली आप इस हार्डशिप्स के बारे में सोच रहे हो, कैसे आप यहाँ से मूव ऑन करेंगे, कैसे आप इन सारी चीज़ों को अपनी लाइफ से हटाने की कोशिश करोगे। तो इन सब के लिए प्लानिंग स्ट्रेटजी बनाते हो आप हर दिन और उस पर इम्प्लीमेंट करने के लिए भी सोच रहे हो। लाइफ में अभी ऐसी बहुत सारे सीक्रेट्स हैं जो आपने अभी तक अपनी लव्ड वन के साथ रिवील नहीं करे हैं। हो सकता है आपने अपनी फीलिंग्स अभी तक अपने लवर के साथ शेयर नहीं करी है कि आप उनके साथ कैसा उनके उनों के लिए फील करते हो, क्या सोचते हो। आपने अपनी फीलिंग्स जो बहुत ही डीप फीलिंग्स है वो अभी तक आपने शेयर नहीं करी हैं अपने पार्टनर के साथ। लेकिन जो भी है गाइज इंट्यूटिवली और बहुत ज़्यादा टेलीपैथिकली आपका कनेक्शन स्ट्रांग है यहाँ पर, तो आपके पार्टनर को बिना कहे ही सब कुछ पता है आपके बारे में। जैसे आपको आपके पार्टनर के बारे में पता है कि उनके दिल में एग्जैक्ट क्या है उन्हों के लिए, आप मतलब उनके दिल में आपके लिए एग्जैक्ट क्या है, ये ये बातें आपको बहुत अच्छे से जिस तरीके से पता है वैसे ही आपके पार्टनर को पता है कि आप कितना प्यार करते हो उनसे। तो यहाँ पर ना चीज़ें मैं जो देख रही हूँ, हो सकता है कि काफ़ी टाइम से ना आपकी जो लव लाइफ थी, क्योंकि यहाँ पर लव लाइफ से रिलेटेड ही मुझे कार्ड मिले हैं, आपके वर्क से रिलेटेड कोई कार्ड नहीं है यहाँ पर। तो देखिए हो सकता है लव आपकी जो वर्क है, जो आपका बिजनेस है, जॉब है, जो आपका वर्क एरिया है, वहाँ पर आपका कंट्रोल आ चुका है आपके हाथ में, और आपके लिए ये चीज़ें अप, अपना वर्क बैलेंस करना इतना मुश्किल नहीं है। वहाँ पर हो सकता है थोड़ा डिले है, लेकिन जल्दी ही वहाँ से आपको विक्ट्री आपके पास आ रही है। लेकिन लव लाइफ में आपको सच में मिरेकल की ज़रूरत है, किसी अनएक्सपेक्टेड इवेंट के आने की ज़रूरत है, और मुझे लगता है कि यस वो इवेंट आपकी लाइफ में आएगा। ठीक है, यहाँ यहाँ से हाई प्रिस्टेस के साथ एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि कुछ ना कुछ आपके पास आपके पर्सन की तरफ से मैसेज आ सकता है, कॉल आ सकती है, और या तो फिर ये होगा कि जो साइन नंबर आपको दिखने अभी बंद हो गए थे थोड़े टाइम के लिए, हो सकता है वो चीज़ फिर से स्टार्ट हो जाए। तो ये जो अनएक्स ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड होगा आपके लिए। और मुझे तो जो लग रहा है ना, लवर्स के ठीक नीचे ही ना यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, जो कि मुझे लग रहा है कि आप अगर किसी के साथ एक डिवाइन कनेक्शन में हो तो ये पर्सन आपको कांटेक्ट या कॉल कर सकते हैं, चाहे गलती से कर दें, चाहे जाने अनजाने में कर दें, ठीक है, लेकिन कुछ ना कुछ इनकी तरफ से कॉल या मैसेज आप तक पहुंचेगा। ऐसा हो सकता है कि ये चीज़ आपके ड्रीम में भी हो। कुछ के लिए गाइस टेन ट्वेंटी परसेंट लोगों के लिए ड्रीम में हो सकती है कि आपको, आप ड्रीम में देख रहे हो कि आपके पार्टनर आपका हालचाल पूछ रहे हैं मैसेज के थ्रू, ठीक है। तो यस, अगर ऐसा भी हो रहा है तो वो आपकी सोल, उनकी सोल आप तक पहुंच रही है, आप, आपका हालचाल पूछ रही है, या फिर ये रियलिटी में भी हो सकता है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यस ये पर्सन चाहे गलती से भी अगर इन्होंने आपको कोई मैसेज भेज दिया बाय बाय मिस्टेक, तो भी ये आपका हालचाल पूछेंगे कि आप कैसे हो, ठीक हो या नहीं, लाइफ कैसी है, ठीक है, इस तरह की बातें करेंगे ये पर्सन। और ये बहुत ही आपके लिए अनएक्सपेक्टेड होगा क्योंकि ऑलरेडी आप टावर मोमेंट फेस कर रहे हो, इस पर्सन ने आपके साथ बिल्कुल बातचीत बंद की हुई है, ब्रेकअप जैसा ही फील हो रहा है यहाँ पर। लेकिन जो भी है इस पर्सन के दिल में बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स हैं, इमोशन बहुत मतलब इमोशनल फीलिंग्स हैं, और रोमांटिक फीलिंग्स भी है, ये आपके लिए बहुत पैशनेट है, आपसे प्यार करता है, रोमांटिक फीलिंग्स बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। चाहे टावर कार्ड आ जाए, चाहे टावर मोमेंट आ जाए या कुछ भी आ जाए, फिर भी ये पर्सन आपसे प्यार करता है। तो ये पर्सन मुझे लगता है कि जल्दी आपको कांटेक्ट कर सकते हैं और ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड होगा आपके लिए, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड, ठीक है। और देख लेते हैं गाइज और, और क्या आ सकता है हमारे पास इस पर्सन की तरफ से। ट्रू लव ओरेकल डेक से देखेंगे। डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन हो सकता है कि ये थोड़ी ही बात करें आपसे, क्योंकि एनर्जी इस पर्सन की अभी बैलेंस नहीं है, डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है। हो सकता है ये बेचैन होकर एकदम आ, बहुत ही जब इससे कंट्रोल नहीं होगा ना, ये आपको कांटेक्ट कर लेंगे आपको चाहे, और ये बहुत ही ना एक एक्सक्यूज के साथ करेंगे, यार ये तो गलती से हो गया मुझसे। लेकिन सच्चाई यही है कि ये पर्सन आपको मिस कर रहा है बहुत ज़्यादा, अकेले में बैठा है, परेशान है, और परेशान होकर आपको मैसेज ही कर देगा कि थोड़ा तो अपने पार्टनर के साथ कांटेक्ट बनाऊं, बहुत टाइम हो गया है बात नहीं हुई। तो हो सकता है कि इस बार ये पर्सन ये हो जाएगा आपकी लाइफ में, ये इवेंट आ रहा है आपकी लाइफ में। सेल्फ रिस्पेक्ट, हो सकता है बार बार सोचे कि कहीं आ, आपको कांटेक्ट करना इसकी सेल्फ रिस्पेक्ट पर तो हैवी नहीं हो जाएगा, लेकिन फिर दिल है, दिल का मा, मामला है तो दिमाग क्या काम करेगा यहाँ पर। और ये बहुत ज़्यादा अपने आप को अकेला फील करेंगे और ये आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। यही मुझे एक अनएक्सपेक्टेड इवेंट आपके पास आते हुए दिख रहा है यहाँ पर। डिस्टॉर्टेड फेमिनिन, हो सकता है आप दोनों सेम एनर्जी में हो right now, distorted masculine and distorted feminine, दोनों ही आप दोनों अपनी लाइफ में चेंजेस ला रहे हो, चेंज कर रहे हो खुद को। या फिर गाइज ये भी हो सकता है कि आपके कर्मा आपको आपका रिजल्ट लेकर आ रहे हैं। ये इंटीमेट कनेक्शन है, ये बहुत डीप कनेक्शन है आप दोनों के बीच में। ट्विन फ्लेम कनेक्शन दिख रहा है टोटली यहाँ पर। आपसे प्यार करते हैं ये पर्सन, कनेक्शन फील करते हैं, तो ये आपको कांटेक्ट नहीं करेंगे तो किसे करेंगे। तो ये मुझे लग रहा है यहाँ पर कि आपके पास ये इवेंट आ रहा है। ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इंटीमेट कनेक्शन है, फीलिंग्स हैं, आप दोनों एक दूसरे को फील कर सकते हो, एक, दू, एक दूसरे की वाइब फील कर सकते हो। तो बहुत सारी यहाँ पर फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं। तो ये पर्सन तो पहले ही आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, इसीलिए ऐसा हो रहा है। तो यस, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, अकेले बैठे हैं, उदास हो रहे हैं, अपने आप को चेंज भी कर रहे हैं। शायद जिसको ऐसा फील हो रहा है कि एक बार आवाज़ सुन ले आपकी, या आपका हालचाल पूछ लें, काफ़ी टाइम हो गया, शायद उन्होंने आपका हालचाल भी नहीं पूछा है। तो ये भी हो सकता है कि ये हालचाल वगैरह ही पूछेंगे।
और बोलेंगे कि आप ठीक हो ना, मतलब आपको एक केयर शो होगी कि यस यस ये पर्सन मेरी केयर कर रहा है। एक न्यू स्टार्ट आने के चांसेस हैं गाइज। ये अनएक्सपेक्टेड इवेंट है ना, ये न्यू एक न्यू बिगिनिंग लेकर आ रहा है, एक न्यू स्टार्ट होने वाली है, न्यू स्टार्ट इज कमिंग। आप दोनों के बीच में जो बहुत टाइम से चीजें रुकी हुई थी, थमी हुई थी, अब एक नई शुरुआत होगी। न्यू मून हो सकता है ये न्यू मून तक हो जाए, ये जो अनएक्सपेक्टेड इवेंट है ये न्यू मून तक आ जाए आपके पास। अ टाइम फॉर हीलिंग, तब तक अपनी हीलिंग करते रहिए, ठीक है। हीलिंग पर ज़्यादा फोकस कीजिए और खुश रहने की कोशिश कीजिए। एफर्मेशंस बोलते रहिए, होल्ड योर विजन। एफर्मेशंस आपको बोलना है कॉन्टिन्यूसली, क्योंकि एफर्मेशंस बोलते रहोगे और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ एफर्मेशन बोल, बोलना है कि ये चीज़ होने वाली है। तो आप ये जो रीडिंग में आया है इस इवेंट के लिए आप एफर्मेशंस बोल सकते हैं। अब आने वाले पंद्रह दिन तक बोलते रहिए, ठीक है। और दिन में कई कई बार बोलिए और पूरे सच्चे दिल से बोलिए, कॉन्फिडेंस के साथ बोलिए कि यस आपके पार्टनर आपको कांटेक्ट करने वाले हैं। अब आप एक एफर्मेशन कमेंट सेक्शन में भी लिख दो कि यस मेरे पार्टनर ने मुझे कांटेक्ट कर लिया है, थैंक यू यूनिवर्स। इस तरीके से आप एफर्मेशन लिखिए वहां पर। आज से ही शुरू कर दो, बोल के करो, लिख के करो, जैसे आपका मन कर रहा है वैसे करो, लेकिन एफर्मेशंस आपको बोलना है। यू आर रेडी बिकॉज आप रेडी हैं और आप ये एफर्मेशंस बोलिए। तो एक तो इतना टाइम हो गया गाइज, अब आपके पार्टनर को आप, आपको कॉल मैसेज करना चाहिए, चाहे गलती से ही सही लेकिन करना चाहिए, क्योंकि ये सेपरेशन का टाइम बहुत लंबा हो गया आप दोनों के बीच में और नाउ यू आर रेडी। तो आप ये एफर्मेशंस बोल के ये टाइम लेकर आइए अपनी लाइफ में कि ऐसा हो जाए, ठीक है। लेट गो कर दो हर तरह की नेगेटिविटी को और फुल पॉजिटिविटी के साथ अपनी लाइफ में एफर्मेशंस बोलिए। अब आप डिवाइन आपको गाइड कर रहे हैं, अगर आप बिलीव करेंगे, ठीक है, तो ये चीज बिल्कुल सच हो जाएगी आपके लिए, ये चीज बिल्कुल यस हो जाएगी आपके लिए कि यस ऐसा होगा ही होगा। ओके, लेट्स सी कान्हा जी आपको क्या बताएंगे यहाँ से, क्या कहेंगे आपको, यहाँ से भी देख लेते हैं एक बार। डिवाइन ब्लेसिंग्स हैं गाइज आपके साथ राइट नाउ। तो यस, यहाँ पर आपके जो भी इवेंट्स हैं ये जो आ रहे हैं इतने ब्यूटीफुल इवेंट्स बिल्कुल आएंगे, डिवाइन की ब्लेसिंग भी है। This card indicates that, sorry, this card indicates the unending flow of divine blessing and Fulfilment of spiritual goals. आपके स्पिरिचुअल गोल्स ऐसे ही धीरे धीरे पूरे होंगे, छोटे छोटे इवेंट्स आएंगे जो आपने अब एक्सपेक्ट भी नहीं किया है, क्योंकि मुझे लगता है अब डिवाइन अपनी ब्लेसिंग्स देने के लिए रेडी हो गए हैं। आपका हार्डवर्क देख लिया है डिवाइन ने, और अब आपको छोटे छोटे इवेंट्स आपके सामने आते रहेंगे और जिससे आपका विश्वास इस कनेक्शन पर बढ़ जाएगा और आपके लिए अब पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी और आप धीरे धीरे हायर फ्रीक्वेंसी जोन में भी पहुंच जाएंगे, जहां पर आपका यूनियन भी हो जाएगा। तो ये छोटे छोटे अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स जो आ रहे हैं, यही है वो पॉजिटिव साइन कि आपको पॉजिटिव रहना है अपनी लाइफ में और आपका विश्वास बढ़ाने के लिए ही ये इवेंट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो रीज़न भी मिल गया हमें क्यों आ रहे हैं ये इवेंट्स। ये इसीलिए आ रहे हैं ताकि आपका विश्वास बढ़ जाए और आप बहुत ही पॉजिटिव फील करो। तो यस, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी अगर आपके पास ये इवेंट्स आते हैं और जैसे कि आपके पार्टनर ने कांटेक्ट कर लिया या आपके पार्टनर की फैमिली ने कांटेक्ट कर लिया या फिर आप, आपको थोड़ा सक्सेस मिल गया आपकी लाइफ में, तो ये अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स ही हैं जो आपने सोचा भी नहीं और अचानक से आपकी लाइफ में हो गए। और जब ये होते हैं तो बहुत खुशी होती है गाइस, बहुत खुशी मिलती है और कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि हम बहुत खुश होते हैं उस टाइम पे। तो वही है, वही वही आपको जो खुशी आप उस टाइम महसूस करते हो ना, वही खुशी आपको हर टाइम फील कर, अ, करनी है और ताकि आप हायर फ्रीक्वेंसी जोन में पहुंच जाओ, ठीक है। क्योंकि यूनियन के लिए वो स्टेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस लेवल तक पहुंचना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डिवाइन ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, तो यहाँ पर परेशानी वाली कोई बात नहीं है। अब डिवाइन आपके कर्मों का फल देंगे, अपनी ब्लेसिंग्स देंगे आपको, आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। ओवरऑल एप्रिसिएशन भी आ रहा है आपके पास गाइस, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप सक्सेसफुल बनते जाओगे अपनी लाइफ में आप, और एप्रिसिएशन आ रहा है और सारी प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएंगी, डोंट वरी। स्ट्रेंथ भी आ रही है आपके पास। ओवरऑल आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील करोगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग फील करोगे, ठीक है। अपने एनिमीज से लड़ सकते हो, उनको उनके मकसद में फेल कराओगे। और यस, आपके डिवाइन भी आप, सॉरी डिवाइन कह रही हूँ, आपके डिवाइन काउंटर पार्ट भी आपको कांटेक्ट करने वाले हैं, चाहे अनजाने में सही, लेकिन यस ये चीज़। और गाइज वो आपके लिए वो आपको प्रिटेंड करेंगे कि उन्होंने जान बूझ मतलब गलती से हो गया उनसे, ठीक है, लेकिन रियलिटी यही है कि वो चाहते ही हैं करना, ठीक है। वो आपको लेकिन ऐसा दिखाएंगे अरे मिस्टेक बाय मिस्टेक हो गया ये वो, और फिर आपसे बात करने का एक बहाना मिल जाएगा। लेकिन ये वही है ना, अब मैं रीडिंग में आ भी रहा था काफ़ी टाइम से कि आपके पार्टनर कैसे आपको अप्रोच करें, इसके लिए प्लानिंग कर रहे हैं, तो शायद यही प्लानिंग उनकी है और यही अनएक्सपेक्टेड इवेंट आपके लिए है। ओके, सो जो एफर्मेशन आपको लिखना है जो मैंने बोला है, ठीक है, कमेंट सेक्शन में, और इसी तरीके से आप जो भी एफर्मेशन आप डिसाइड कर रहे हो, जैसे कि मैंने बोला कि मेरे पार्टनर ने कांटेक्ट कर लिया है, thank you universe, thank you so much, ठीक है, ये एक एफर्मेशन है, छोटा सा एक लाइन मैंने आपको बताई है, तो आप इसे कमेंट सेक्शन में लिख लो, या फिर आप यही लाइन ना हर आधे आधे घंटे बाद पांच बार बोलो, ठीक है, तो भी ये बहुत ज़्यादा आपको रिजल्ट आपके पास लेकर आएगा। ओके, So guys this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।